हेलो गाइस, कैसे उम्मीद है अच्छे होंगे। तो चलिए आज मैं जा रही हूँ एक कटोरी आटे और चने के सत्तू से बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी डिश बनाने, जो आप लोगों को काफ़ी पसंद आएगा। इसके लिए मैंने एक कटोरी के लगभग सत्तू लिए हैं और एक कटोरी के लगभग मैंने आटे लिए हैं और कुछ मसाले लिए हैं। बड़े से बाउल लें, उसमें आप सबसे पहले एक कटोरी चने की सत्तू डालें, उसमें आटे एक कटोरी डालें, उसमें हल्दी पाउडर डालें, मिर्च मसाला डालें, सब्ज़ी मसाला डालें, आधी चम्मच के लगभग, आधे चम्मच के रेशियो से मैंने सब मसाले इसमें डाले हैं। गर्म पानी या आप ठंडे पानी का भी यूज कर सकते हैं। एक से दो गिलास के लगभग इसमें ठंडा पानी लगा है। आप इसमें अच्छे से इसे मिलाएं और बिल्कुल पतला घोल तैयार करें। इसमें नमक आप चाहे तो थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं। धनिया पाउडर भी इसमें ऐड कर लें और सारे मसालों को अच्छे से इसमें मिक्स करें। बिल्कुल इसे पेस्ट की तरह बना लें, पूरा एकदम एकदम रनिंग में रहना चाहिए। पूरे अच्छे से इसे मैश करें और चम्मच की सहायता से इसे आप अच्छे से बड़ी वाली चम्मच से इसे मैश करें और थोड़े थोड़े पानी डालते जाए, एक बार में अधिक पानी ना डालें, इसे अच्छे से मिलाते जाए। जिस तरह से मैं यहाँ मिला रही हूँ उसी तरह से आप भी इसे मिलाएं। बिल्कुल पतला सा होना चाहिए इसका घोल, तभी ये क्रिस्पी और टेस्टी और यम्मी बनेगा। इधर मैंने आलू भी उबाल करके छील लिए हैं, आप भी इसी तरह से छिलका हटा लें। देखिए इधर ये इसी तरह का में रहना चाहिए, पतला ही रहना चाहिए। इसे दो मिनट के लिए आप रेस्ट के लिए ढक करके छोड़ दें। तो चलिए मैं इधर आलू को फ्राई कर लेती हूँ और अच्छा सा इसका स्टफनी बना लेती हूँ। इसके लिए मैंने आलू को अच्छे से छील लिया है, छिलका हटा लिया। इधर पैन भी मैंने गर्म कर लिया। कढ़ाई या पैन में आप दो चम्मच के लगभग रिफाइन या सरसों तेल डालें, उसे गर्म होने दें। उसके बाद में आप उसमें आधी चम्मच के लगभग जीरा डालें, थोड़ा सा सरसों के दाने डालें, मिर्च डालें, मिर्च को कट करके इसमें डालें। दो दो भागों में मैंने कट किए हैं। इस तरह से आप भी इसमें डाल करके पूरे मसालों को अच्छे से इसमें अदरक और लहसुन का मैंने पेस्ट बनाया, उसे भी आप इसमें ऐड कर। हरी मिर्च की पेस्ट भी है इसमें, सरसों के दाने डाल करके इसे अच्छे से मिलाएं। पूरे अच्छे से ये जब गोल्डन होने लगे, पक जाए, तब जा कर के इसमें कुछ सूखे मसाले भी आप ऐड कर लें। अच्छे से सूखे मसाले इसमें डालें, हल्दी पाउडर डालें, गरम मसाला और धनिया पाउडर, सारे मसाले डाल करके, सब्जी मसाले डाल करके इसे अच्छे से आप करें। आप चाहें तो आमचूर पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। सबको अच्छे से मिलाएं। आवश्यकता पड़े तो इसमें थोड़ा सा एक से दो चम्मच के लगभग पानी ऐड करें और अच्छे से इसे भूनने दें। लाल पाउडर मिर्च भी इसमें ऐड कर ले। अच्छे से सारे मसालों को आप मिक्स करें। इसमें आप चाहें तो एक इस समय आप इसमें एक से डेढ़ चम्मच अदरक पाउडर भी आप आधे चम्मच के लगभग इसमें ऐड कर सकते हैं और आप आलू डाल करके इसे अच्छे से भूनें, पूरी तरह से मसाले इसमें पोट होने चाहिए। इस तरह से आप भूने देख सकते हैं। इधर मसाले में मैंने एक से दो चम्मच के लगभग पानी ऐड कर लिया है, जिससे मसाले अच्छे से भुन जाएँगे और जलेंगे भी नहीं। ये प्रोसेस आप धीमी फ्लेम पर ही करें और अच्छे से मिलाएँ, इसे मिक्स करें। जब अच्छे से ये गोल्डन कलर का हो जाए, तेल छूटने लगे तो आप इसमें आलू ऐड कर लीजिए और डाल करके इसे अच्छे से भूनिए और आलू को पूरी तरह से आप मैश ना करें, इसे हल्का हल्का टुकड़े में ही रहने दें। इस तरह से आप भी इसे बराबर से चलाते हुए इसे मैश करें। पूरी तरह से आप देख सकते हैं आलू में मसाले की कोटिंग हो चुकी है। इसी तरह से आप भी इसे धीमी फ्लेम पर बनाएँ, जिससे अच्छी और सौंधी सौंधी खुशबू आएगी और आपको बहुत ही देखने में भी बहुत टेस्टी और यम्मी लगता है। आप इसमें एक से डेढ़ चम्मच के लगभग नमक ऐड करें और इसे स्पून की सहायता से इसे अच्छे से आप ग्रेवी बना करके इसे ठंडा होने दें। इधर मैंने पैन गर्म कर लिए है। अब आप डोसे के बैटर को देख सकते हैं, ये पूरी तरह से मिल चुका है अच्छे से, सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें मिल चुके हैं। आप इसे चला लें पहले अच्छे से और इसे धीरे धीरे से आप इसे फैलाएँ। इस समय फुल फुल फ्लेम होना चाहिए तवे का या पैन का। आप इसे हल्का हल्का फैलाते हुए इस तरह से, जिस तरह से मैं फैला रही हूँ उस तरह से फैलाएँ और फ्लेम को अब इसके बाद धीरे आप थोड़ा सा धीमा कर दें और अच्छे से इसे क्रिस्पी होने तक इसे पकाएँ और अच्छे से कुक हो जाए तो इसके आप पलट करके इसे दोनों तरफ से अच्छे से सेक लें। जिस तरह से मैं यहाँ सेक रही हूँ उसी तरह से आप भी इसे सेकें और फ्लेम को धीमा ही रखें। अब जब दूसरी तरफ से पलट ले उसके बाद में इसमें आप जो मैंने आलू की बनाई है स्टफिंग उसे आप ले करके आप इसमें डाल करके अच्छे से पोट कर पूरे अच्छे से मिला करके इसे फोल्ड करें और क्रिस्पी और टेस्टी आप देख सकते हैं। फोल्ड करने के बाद आपको देखने में जब इतनी सुंदर और अच्छी टेस्टी लग रही है तो खाने में कितना क्रिस्पी और यम्मी होगा, कोई बोल नहीं सकता कि ये चने की चने के आटे या सत्तू से बना हुआ dosa है। इस तरह से आप भी बनाएं, chutney सॉस के साथ इसे टेस्ट करें और कैसा बना मुझसे शेयर करें। Thank you, धन्यवाद।